राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी भक्तों का दिन शुभ व मंगलमय हो। कथा सुनने व इतना सहयोग देने के लिए आप सभी भक्तों का दिल से धन्यवाद। कथा शुरू करने से पहले सभी भक्तों को मेरी राम राम। आज हम पढ़ेंगे vaishakh Mahatmy adhyay 13। आइए अब कथा को शुरू करते हैं। ब्रह्मा जी कहने लगे कि हे यम, इसमें क्या आश्चर्य की बात है, क्यों दुखी होते हो? सद्गुणों से ईर्ष्या करना मरणांतक होता है। उसके उच्चारण मात्र से ही परम पद की प्राप्ति होती है। फिर राजा के शासन से विष्णु लोक को क्यों न जाएं, जिनकी जीभ पर हरि ये दो अक्षर विराजमान हैं और जो विष्णु भगवान को प्रणाम करते हैं, याद करते हैं और उनके गुणगान करते हैं, उनको अश्वमेघ यज्ञों के समान फल मिलता है। संपूर्ण पाप दूर हो जाते हैं। भगवान प्रसन्न होने से विष्णु लोक प्राप्त होता है। यज्ञ करने वाले, कुरुक्षेत्र या सरस्वती में स्नान करने वाले वालों को तो फिर से जन्म लेना पड़ता है, परंतु वैशाख मास में जो माधव भगवान के धर्मों का पालन करता है, उन पर विष्णु भगवान हमेशा प्रसन्न होते हैं और उनकी सहायता करते हैं। हे सौर्य, उस राजा का प्रभाव मेरे वश में नहीं है, क्योंकि वासुदेव भगवान के भक्तों का अशुभ नहीं किया जा सकता। उसको जन्म मृत्यु जरा व्याधि आदि भय नहीं व्याप्ते। स्वामी के नियुक्त कार्य करने पर देहधारियों को कुछ अपराध नहीं होता। हे यम, जब तू इस कार्य के करने में असमर्थ है तो तेरा क्या दोष, तू शोक मत कर। ब्रह्मा जी के ऐसा कहने से यम बहुत दुखी हुआ और बड़ी ही दीनवाणी में बोला, हे तात, अब मुझे अपने काम पर जाने की इच्छा नहीं है। इस महावीर्यवान राजा को जब मैं अपने धर्म से चलायमान कर दूंगा तब करते करते होऊंगा। हे कृपालु, आप मेरे इस कार्य को सिद्ध करा दीजिए, तब मैं फिर शासन करूंगा। यह बात सुनकर ब्रह्मा जी यम से कहने लगे कि इस विष्णु धर्मपरायण राजा का निग्रह तू नहीं कर सकता। फिर ब्रह्मा जी यम को साथ ले क्षीर सागर में विष्णु भगवान के पास गए और सांख्य योग द्वारा स्तुति करने लगे। तब विष्णु भगवान प्रकट हुए तो यम और ब्रह्मा ने प्रणाम किया। तत्पश्चात विष्णु भगवान ने आने का कारण पूछा। ब्रह्मा जी बोले, हे श्रेष्ठ नारायण, आपके दास राजा के शासन में सब मनुष्य वैशाख के धर्म कर रहे हैं। इसी कारण यमपुरी शून्य हो गई है। इसमें अत्यंत दुखी होकर यह यम राजा से युद्ध करने गया और उसको मारने का दंड उठाया। तब आपके चक्र ने इसे परास्त कर दिया तो यह दुखी हो मेरे पास आया है। हम आपके महात्मा भक्तों को दंड देने में सामर्थ्य नहीं रखते। हे महाभाव, हम आपकी शरण में आए हैं, इसलिए हे प्रभु उस राजा को दंड देकर आप अपने यम की रक्षा करिए। ब्रह्मा के यह वाक्य सुनकर विष्णु भगवान हंसे और ब्रह्मा व यम से बोले, मैं लक्ष्मी तथा प्राण और देह, श्रीवत्स, कौस्तुभमणि तथा वैजयंती माला, श्वेत द्वीप, वैकुंठ, क्षीरसागर, शेष और गरुड़ का त्याग कर सकता हूँ, परंतु ऐसे भक्तों को मैं कदापि नहीं त्याग सकता जिन्होंने मेरे लिए संपूर्ण भोग त्याग दिए हैं और प्राण छोड़ दिए हैं, मुझ में ही अपनी आत्मा को लगा दिया है, उन्हें मैं कैसे छोड़ूं? अतएव हे यम, मैं तेरे दुख को दूर करने का उपाय बताता हूँ। उस राजा को मैंने दस सहस्त्र वर्ष की आयु दी है, उसमें से आठ सहस्त्र बीत चुके हैं। अब दो सहस्त्र वर्ष की आयु भोग कर वह मेरी सायुज्य भक्ति को प्राप्त हो जाएगा। तब एक वेन नाम का राजा बड़ा दुराचारी होगा। वह सब वेदोक्त धर्मों का लोप कर देगा तथा वैशाख मास के धर्म को भी नष्ट कर देगा। फिर अपने ही पाप से वह जल जाएगा। तब मैं पृथु का रूप धारण करके धर्मों की स्थापना करूंगा और वैशाखोक्त धर्म मनुष्यों से करवाऊंगा। इस प्रकार हे यम, तेरे कार्य सिद्ध हो जाएंगे, तू दुखी मत हो। वैशाख के धर्म में निष्ठ महात्माओं द्वारा वैशाख मास में ही तुझे भाग प्राप्त होगा। राजा भी तेरा भाग मिलेगा, राजा से भी तेरा भाग मिलेगा, तू दुखी मत हो। जो मनुष्य पृथ्वी में तेरे उद्देश्य से प्रतिदिन स्नान, अर्घ्य, जल, कुंभ, दही, अन्न का दान न करेंगे, उनके किए हुए सब कर्म निष्फल हो जाएंगे। अतएव तू उस राजा के ऊपर क्रोध करना छोड़ दे। वह राजा तेरा भाग देगा, क्योंकि वह मेरा अत्यंत भक्त है। और जो कोई प्राणी तेरा भाग देकर वैशाख धर्मों में प्रवृत्त हो, उनके धर्म में तू विघ्न मत करना। जो धर्म के पालन करता तुम्हें छोड़ केवल मेरा ही भजन करे, उनको तुम मेरी आज्ञा से अवश्य दंड दे देना। उस राजा से तुम्हें भाग दिलाने के लिए मैं अभी सुनंद को भेजता हूँ, वह वहां जाकर तुम्हें भाग दिलवा देगा। तब भगवान ने यम के सामने ही राजा को समझाने के लिए सुनंद को भेज दिया, जो राजा को समझाकर पुनः भगवान के पास आ गया। ऐसा यम को आश्वासन देकर विष्णु भगवान वहीं अंतर्धान हो गए। ब्रह्मा भी यम को समझाकर आज्ञा देकर चले गए। यम भी कुछ प्रसन्न हुआ और अपनी पुरी को चला गया। फिर सुनंद की आज्ञा पर राजा ने अपने राज्य में सारी प्रजा को प्रतिदिन यम के निमित्त स्नान अर्घ्यादि देने की तथा वैशाख धर्मों में यम का भाग देने की सूचना करा दी।
और कहा, अगर कोई धर्मराज का भाग नहीं देगा तो उसे वैशाख में दिए गए कर्मों को यमराज स्वयं ले लेंगे। वैशाख की पूर्णमासी के दिन पहले धर्मराज के लिए जल का घड़ा, दही तथा अन्नदान करना चाहिए। फिर पितृ शवरों के निमित्त, फिर गुरु जनार्दन मधुसूदन भगवान के निमित्त प्रतिमा बनवाकर धर्म के चलाने वाले गरीब ब्राह्मण को शीतल जल, दही, अन्न, तांबुल कांसे के पत्र में रखकर दान देने चाहिए। और राजा स्वयं भी ऐसा ही करने लगा। तत्पश्चात राजा तत्पश्चात राजा अपनी शेष आयु को पूरी कर यथेष्ट भोग पुत्र पौत्रादि समेत वैकुंठ को चला गया। फिर वेन नाम का एक महानीच राजा हुआ। उसने सब धर्म तथा वैशाख धर्मों का लोप कर दिया और सब प्राणी धर्मों को भूल गए। इसी कारण वैसा वैशाख धर्म बहुत प्रसिद्ध नहीं रहा। विष्णु भगवान के कोई विरले भगत ही इन धर्मों को जानते हैं। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।